तो आज हम बनाएंगे बीना मसाले याने की बहुत ही कम मसालों के साथ आलू पाला की स्वादिश सब्जी जो की खाने में बहुत ही स्वादिश होती है घर में रोजाना आप इस तरीके से आलू पाला की सब्जी बना सकते हैं चावल या फिर रोटी के साथ तो चलिए बीना स चमज इतना सर्शो का तेल डालेंगे तेल गर्म होने के बाद इसमें कुछ खड़े मसाले डालेंगे दाल्चीनी लोंग जावीत्री साथी में पांच से छे लैसुन की कलिया डालेंगे तीन मिर्श को काट कर डालेंगे सभी को मिलाने के बाद साथी में एक बड़े साइज के प्याज को हमने बारी काट लिया है उसे भी डाल देंगे प्याज को हम हलका भून लेंगे प्याज को हमें गॉल्डन ब्राउन नहीं करना है इसे हलका हमें भून लेना है प्याज को हलका हम इसलिए भूनेंगे क्योंकि यहां हम कच्चे आलू का इस्तमाल करेंगे तो आलू जब फ्राई होगी तो प्याज भी साथ में भूनाएगा तो इसलिए प्याज को हम थोड़ा कम भूनेंगे प्याज देख सकते हैं मैंने बहुत ही कम भूना है साथी में मैंने आलू डाल दिया है यहां मैंने चार कच्छे आलू को काट करके डाला है तो यहां हम कच्छे आलू का इस्तमाल कर रहे हैं तो इसे हम धकते हुए पकाएंगे ताकि भूनते से मैं ही आलू जो हमारा 50% पक ज भी खकते हैं तो ढ़कन हंटा कर हमें भीच भी चेक भी करते जाना है और अलू को मिलाते जाना है ताकि ज्यादा न जले तो आलू हमने 2-3 तर भूण मुधे नमक ये थालेंगे सबजी मसाला उससे बहुत ही कम मसालों को हमने इस्तमाल किया है धनिया पाउड़र और जल्दी जळण गुलजाते हैं को इसे घम सब्सक्राइब कर dishon 위에नरा चुरुक थो क्रुप साथ में यहां वे शाथ खेıllतों ज़ल फीड गंप मेरा जम्साली के सणाग। बहुत ही जल्दी बैगन जो है गल जाते हैं तो इसे हमने एक मिनट तक घून लिया है अब इसमें हम डालेंगे पालक यहां हमने 500 पालक का इस्तमाल किया है पालक को हमने काटने के बाद अच्छे से धो लिया है एक दम फ्रेस पालक है तो पालक को डालने के बाद इसे हम एक मिनट तक कंटिनम चलाते जाएंगे सबी मसालों के साथ इसे मिला लेंगे तो बहुत ही कम मसालों के साथ आलू पालक बैगन की आप ये रेसिपी घर में regular इस्तमाल कर सकते हैं तो पानी इसमें हम एड़ नहीं करना इसे हम ढ़कते हुए तीन से चार मिनट तक पकाएंगे तो आप देख सकते हैं पालक में जो भी पानी था वो रिलीज हो चुका है साइट से हमें पानी बिल्कुल नहीं डालनी है तो यह जो पानी है इसी में हम सारे सब्जीयों को पका लेंगे पालक से पानी काफे जादा रिलीज हुआ है तो चलिए इसे हम ढखते हुए पाश मिनट तक और पका लेंगे बीच बीच में ढखन हटा के हमें चेक भी करते जाना है और सारे सबजियों को मिलाते जाना है तो हम यहाँ सबजी सुखा बना रहे हैं तो जो भी इसमें से पानी रिलीज हुआ है उसे हम सुखा लेंगे ग्रेवी बिल्कुल नहीं रखेंगे तो कंटीनु इसे हमें चलाते जाना है और आप देख सकते हैं ये आलू पालक बैगन की सबजी बन के तयार हो चुका है तो इसे हम फटा फट से बाहर निकाल लेंगे तो ये बिल्कुल सिंपल तरीके से आप रोजाना घर में बना सकते हैं चावल या रोटी के साथ खाने में बहुत ही कमाल की लगेगी बहुत ही कम तेल मसालों के साथ बना है तो वीडियो अच्छा लगा होगा तो वीडियो को लाइक करना नहीं भूलिएगा